Hello students and welcome to this new lecture where we will see the chapter number 3 of your grammar textbook Cordova Adjectives and Degrees of Comparison. भाई लास्ट टाइम भी हमने adjectives and degree of comparison पढ़ा था। ये adjectives and degrees of comparison जो हम आज पढ़ने वाले हैं वो एक्चुअली जो बेस है आपका डिग्रीज ऑफ कंपैरिजन का नाइन्थ और टेंथ स्टैंडर्ड के लिए वो बहुत ही जरूरी है, तो ये पढ़ना बहुत ही जरूरी है, ठीक है। डिग्रीज ऑफ कंपैरिजन आपको नाइन्थ एंड टेंथ में भी आने वाला है, तो ये जो लेवल है उसको समझने के लिए एट्थ स्टैंडर्ड में डिग्रीज ऑफ कंपैरिजन समझना बहुत ही जरूरी है। और एडजेक्टिव्स के कितने टाइप्स होते हैं, एडजेक्टिव्स क्या क्या होता है, एडजेक्टिव क्या होता है, अगर आप भूल गए हैं तो वो भी हम रिपीट कर देते हैं, ठीक है। चलिए अब स्क्रीन पे आपकी टेक्स्ट बुक है। An adjective is a word that tells us more about a noun or a pronoun, including quality, quality and position. तो एक एडजेक्टिव एक ऐसा शब्द होता है सेंटेंस में जो आपको नाउन या प्रोनाउन के बारे में क्वालिटी बताता है, क्वांटिटी बताता है या कोई पोजीशन बताता है, ठीक है। देखिए काइंड्स ऑफ एडजेक्टिव्स, अच्छा एग्जांपल देख लीजिए, हिज कार इज न्यू। तो कार किसकी है भाई? हिज। तो ये हमको बताया किसने? एडजेक्टिव ने। हिज कार इज न्यू। भाई यहाँ पे बता रहे हैं कि हिज जो, उसकी जो कार है वो नई है, कैसी है? नई है। Adjective of quality, adjective of quality, ठीक है। कैसी है तो नई है, ठीक है। एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी क्या होता है सर? एडजेक्टिव क्वालिटी होता है भाई किसी की size, colour, shape of a person हमको बताए तो ये एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी हो जाता है। जैसे fair, the girl is very fair, the boy is tall, the boy is tall. तो बॉय कैसा है भाई? टॉल है, ही इज टॉल। टॉल मतलब वो लंबा है, राइट, वो लंबा है। तो यहाँ पे हमको बॉय के बारे में क्या बताया गया है, कैसा है वो, कैसा है, तो हमको पता चलता है कि भाई टॉल है। तो एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी कैसे ढूंढेंगे, कैसा है बोल के, कैसा है तो हमको मिलेगा adjective of quality. Adjective of quantity भी हमको देखना है। एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी मतलब कितना है, ठीक है, मतलब कितना है। I have some milk in the jar, I have some milk in the jar. तो बॉटल में, जार के अंदर बॉटल में थोड़ा मिल्क है, I have some milk in the bottle. तो यहाँ पे कितना मिल्क है, तो कितना मिल्क है, सम मिल्क है, ठीक है। कितना मिल्क है, सम मिल्क, थोड़ा, तो सम जो है वो एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी हो गया। यहाँ पे समझ में आया बेटा? तो आप क्वेश्चन पूछेंगे कितना है, मिलेगा answer adjective of quality. Adjective number की हम बात करें तो नंबर, नंबर ही पता होगा। Tell how many persons और थिंग्स आर मेंट। भाई आ, सर आप, आप बोलेंगे कि सर क्वांटिटी और नंबर में डिफरेंस क्या है। अगर हम बोलते हैं क्वांटिटी तो यहाँ पे बेटा जो चीज को हम गिन नहीं सकते, ठीक है, उसकी क्वांटिटी बताई गई हो तो यहाँ पे एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी हम बता रहे हैं।
समझ में आया? जब आपको किसी चीज के बारे में क्वांटिटी बताई है कितना है, लेकिन वो गिन आप वो वो चीज आप नहीं गिन सकते हैं, जैसे मिल्क है, शुगर है, राइस है, ब्रेड है, तो ये चीजें आप नहीं गिन सकते हैं, ठीक है। आ, आ, अच्छा आप पूछेंगे सर ब्रेड क्यों नहीं गिन सकते? भाई ब्रेड की स्लाइस आप गिन सकते हैं, ब्रेड थोड़ी गिन सकते हैं, ब्रेड की स्लाइसेस गिन सकते हैं। I have four slices of bread, I have one packet of bread, तो आप पैकेट को गिन सकते हैं, ब्रेड को थोड़ी गिन सकते हैं, ब्रेड को नहीं गिन सकते हम। तो ऐसी चीजों में आप एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी लगाते हैं जहाँ पे आप गिन नहीं सकते फिर भी आप बोल रहे हैं कितना है, ठीक है। I have some milk, तो मैंने क्या बोला, सम मिल्क, थोड़ा मिल्क, ठीक है। यहाँ पे आप क्या कर रहे हैं, मिल्क तो गिन नहीं सकते, तो उसके आगे आपने सम लगाया, तो सम जो है वो एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी बन जाता है। एडजेक्टिव नंबर क्या होता है, तो एडजेक्टिव ऑफ नंबर वो होता है जो आप गिन सकते हैं। I have three pens with me, कितनी पेन है भाई आपके पास? तीन पेन। पेन को आप गिन सकते हैं, तीन जो है वो एडजेक्टिव ऑफ नंबर हो गया, ठीक है। I have several pens with me, several मतलब बहुत सारी, ठीक है, सेवरल मतलब बहुत सारी, तो मेरे पास बहुत सारी पेन है, आप ऐसा बोल रहे हैं तो कितनी पेन है, तो बहुत सारी। सेवरल जो है वो एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी हो गया, नहीं एडजेक्टिव ऑफ नंबर हो गया, है ना, क्योंकि एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी में आप चीजों को गिन नहीं सकते फिर भी गिन रहे हैं, और एडजेक्टिव ऑफ नंबर में आप गिन सकते हैं इसलिए गिन रहे हैं, ठीक है। Five, four, three, two, one, third, second, first, several, many, ये सारे वर्ड जो हैं वहाँ पे एडजेक्टिव ऑफ नंबर देख सकते हैं आप। डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव क्या होता है भाई? डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव मतलब किसी चीज के बारे में पॉइंट आउट करना, ऐसे पॉइंट आउट करना, ये, वो, वो वाला दूर जो है वो, वो बहुत सारे, ठीक है, ये बहुत सारे, तो यहाँ पे आप जो है उसको पॉइंट आउट कर रहे हैं भाई this pen is mine, pen कहाँ गई, this pen is mine, ये जो पेन है वो मेरी है, ठीक है। तो ये जो पेन है this pen, ये जो दिस बोला है ये हो गया डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव, हमको डेमोन्स्ट्रेट कर, हमको पॉइंट आउट कर रहा है, तो ये हो गया हमारा डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव। भाई this pen is mine, अब मैं पेन को फेंक देता हूँ, ठीक है, दूर पड़ी है पेन, मैंने बोला भाई that pen is mine, मैंने दूर फेंक दिया, वो, वो जो पेन है वो मेरी है, that pen is mine, तो मुझसे बहुत ही दूर है वो, तो पता चला बेटा दिस जो है वो मेरे पास है और एक है, दिस जो है मेरे पास है एक है, इसलिए हम T H I S this use करते हैं। दैट जो है एक है लेकिन दूर है, दैट जो है वो एक है लेकिन दूर है, तो हम that use करते हैं। भाई अब बहुत सारी चीजें हो तो मान लो कि एक और एक पेन ले लेते हैं हम, भाई ये दो पेन हो गई, ठीक है, ये दो पेन हो गई तो ये प्लूरल हो गया। ये जो प्लूरल हो गया तो इसके लिए अगर मेरे हाथ में है, बहुत सारी है, हाथ में है, बहुत सारी है, तो these, T H E S E, these, ठीक है, हाथ में है और मेरे पास है, these pen are mine, तो ये जो पेन है वो मेरी है, मतलब वो दो पेन है, प्लूरल, तो यहाँ पे हम यूज करेंगे these, T H E S E. अगर यही दो पेन मैंने फेंक दी, फेंक दी मैंने, those pen are mine, मैंने ये पेन फेंक दी, मैं बोलूँगा those pen, वो वहाँ पे जो पेन पड़ी है वो मेरी है, those pen, वो दोनों पेन मेरी है, those pen are mine, तो वहाँ पे हम T H O S E use करेंगे। तो ये जो है वो है डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव। आप किसी पर्सन या किसी चीज के बारे में बता रहे हैं कि भाई ओके ये है, this, that, those, those, these, ठीक है, तो ये डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव हो गया। इंटरोगेटिव एडजेक्टिव, भाई आपको क्वेश्चन पूछने में मदद करते हैं, what, whose, which, ये है इंटरोगेटिव एडजेक्टिव, ठीक है। क्वेश्चन, आस्क क्वेश्चन। पजेसिव, भाई इंटरोगेटिव एडजेक्टिव याद रहेगा, what, whose, which, what, whose, which. Possessive adjective, possessive मतलब भाई किसका चीज है ये, किसकी चीज है ये बताने के लिए जो एडजेक्टिव यूज किया जाता है उसको हम बोलते हैं पजेसिव एडजेक्टिव, ठीक है। जैसे प्रोनाउंस हो गए, पजेसिव प्रोनाउंस भी होते हैं, माई, our, your. भाई हम बोलते हैं कि भाई this is my pen, तो यहाँ पे भाई किसकी पेन है ये, my pen, तो माई जो है वो हो गया हमारा पजेसिव एडजेक्टिव, ठीक है। Our pen, भाई ये सारी पेन जो है वो हमारी पेन है, ठीक है, our pen, these are our pen, तो यहाँ पे अवर जो हम बोल रहे हैं वो भी पजेसिव एडजेक्टिव, पेन बता रहे हैं किसकी है, अवर, ठीक है, अवर, your, माई, ये सारे जो वर्ड है वो पजेसिव एडजेक्टिव होते हैं। और दो वर्ड है ना, his pen, her pen, तो वो हम पजेसिव एडजेक्टिव की तरफ यूज करते हैं। प्रॉपर एडजेक्टिव्स, प्रॉपर एडजेक्टिव्स मतलब जो प्रॉपर नाउन से बने हैं, जैसे Indian sculpture, Indian sculpture, sculpture नहीं, स्कल्पचर मतलब मूर्ति होता है, तो ये जो है वो इंडियन स्कल्पचर है। तो भाई कैसा स्कल्पचर है ये, इंडियन स्कल्पचर है। तो यहाँ पे एक प्रॉपर एडजेक्टिव लगाया गया है, ठीक है, Indian Buddhist religion, this religion is Buddhist religion, तो ये जो रिलीजन है वो बुद्धिस्ट रिलीजन है। तो रिलीजन कौन सा है, बुद्धिस्ट है। तो यहाँ पे पता चलता है हमको कि भाई रिलीजन की स्पेसिफिकेशन किसी नाउन या किसी प्रोनाउन के बारे में कुछ क्वालिटी, क्वांटिटी या नंबर बताया गया, कोई पोजीशन बताई गई है, ठीक है, तो प्रॉपर एडजेक्टिव हो गया। सर एम्फसाइजिंग एडजेक्टिव क्या होता है? एम्फसाइजिंग एडजेक्टिव मतलब जो किसी नाउन या प्रोनाउन का इफेक्ट बढ़ाता है या कम करता है, ठीक है, बढ़ाता है या कम करता है। जैसे अटर, I am feeling utter bad. Utter bad मतलब बहुत गंदा, ठीक है, अटर बैड मतलब बहुत गंदा। This is absolutely bad, this is absolutely bad, absolute मतलब बहुत ही गंदा है। तो यहाँ पे हमको एम्फेसाइज कर रहे हैं कि कितना इफेक्ट वो नाउन दे रहा है, कितना बैड है वो, ठीक है। तो यहाँ पे ये हमको बताता है, इसको हम बोलते हैं एम्फेसाइजिंग एडजेक्टिव। पार्टिसिपल एडजेक्टिव क्या होता है? वर्ब जो एडजेक्टिव की तरह यूज होते हैं, वर्ब्स जो एडजेक्टिव की तरह यूज होते हैं। जैसे I am sitting in a running train, I am sitting in a running train, मतलब ट्रेन भाग रही है, मैं उसमें बैठा हुआ हूँ। रनिंग ट्रेन, भाई रनिंग जो है वो है पार्टिसिपल एडजेक्टिव, क्योंकि यहाँ पे वर्ब जो है रन, उसको यूज किया है एडजेक्टिव की तरह। भाई ट्रेन कैसी है तो रनिंग है, ठीक है, ट्रेन कैसी है तो रनिंग है, तो यहाँ पे ये हो गया पार्टिसिपल एडजेक्टिव, ठीक है। तो वर्ब्स जब एडजेक्टिव की तरह यूज होते हैं तो उसको हम बोलते हैं पार्टिसिपल एडजेक्टिव। भाई नाउन्स भी एडजेक्टिव की तरह यूज होते हैं। Some nouns are used as adjective, जैसे diamond ring, stone, wall. Diamond जो है वो नाउन है, लेकिन रिंग के बारे में खूब ही बता रहे हैं कैसी रिंग है, तो डायमंड की रिंग है। तो ये डायमंड जो है वो एडजेक्टिव की तरह यूज किया है हमने। चलिए एक्सरसाइज ए पे आते हैं हम। Identify the adjectives and mention their kinds. The first one, अच्छा एक एग्जांपल तो दिया ही गया है हमारे पास, what he said is an absolute truth. तो यहाँ पे एब्सोल्यूट जो है वो है एम्फसाइजिंग एडजेक्टिव। भाई, भाई वो जो बोला है, उसने जो भी बोला है वो एब्सोल्यूट ट्रूथ है, वो सही एकदम परफेक्ट ट्रूथ है। तो यहाँ पे हमको इफेक्ट बताई गई है, ये हो गया एम्फसाइजिंग एडजेक्टिव। चलिए सॉल्व करते हैं, पेन when ला देते हैं हम लिखने के लिए। चलिए number one, this room has been decorated by my mother. यहाँ पे अगर मैं हिंदी में इसको अनुवाद करूं, ट्रांसलेट करूं, तो ये जो रूम है वो मेरी मदर ने डेकोरेट किया है। भाई किसकी मदर ने डेकोरेट किया है? मेरी मदर ने डेकोरेट किया। तो अंडरलाइन करेंगे किसकी मदर ने मदर, अ, डेकोरेट किया है? मेरी मदर ने। तो माई जो है वो है हमारा एडजेक्टिव, लेकिन कौन से टाइप का एडजेक्टिव है? आपने ऊपर देखा था पॉजेसिव एडजेक्टिव है। किसकी मदर है? किसकी मदर है? किसकी मदर है? मेरी मदर है। तो माई जो है वो पॉजेसिव एडजेक्टिव हो गया। आप डैश करेंगे, लिखेंगे पॉजेसिव, माई जो है पॉजेसिव। अब आप में से कोई एक बोलेंगे कि भाई सर this room, ये दिस नहीं है क्या? यस, हो ही सकता है, क्यों नहीं हो सकता है? तो कॉमा करके लिखेंगे this. This कौन सा है? ये रूम, ये रूम मैंने डिटेल में समझा था आपको, डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव, डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव पीछे आप लिख देना, ठीक है। माई जो है वो पॉजेसिव एडजेक्टिव है और दिस जो है वो डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है। ओके, चलिए इसमें नंबर वन लिख देते हैं जिससे आपको क्लियरली आइडिया हो जाए। Number two, his family invited me to the party. भाई फैमिली किसकी थी? हिज की थी। चलिए ठीक है, his family invited me to the party. Okay, किसकी फैमिली थी वो? हिज थी, है ना, his family. तो हिज जो है वो कौन सा एडजेक्टिव है? किसकी फैमिली थी वो? किसकी फैमिली थी वो? His family. तो यहाँ पे कौन सा एडजेक्टिव आएगा? एडजेक्टिव पजेसिव, पजेसिव एडजेक्टिव लगेगा यहाँ पे, क्योंकि वो पोजेशन बता रहे हैं, वो बता रहे हैं किसकी थी, तो हिज। आप लिख दीजिएगा पीछे पजेसिव एडजेक्टिव, ठीक है। Number three, his grandparents are of Indian origin. भाई यहाँ पे आप हिज भी लिख सकते हैं, है ना, हिज को पजेसिव है ही, आप लिख दीजिएगा, ठीक है, his possessive है। Are of Indian origin, origin कैसा है? इंडियन है। तो यहाँ पे मैं इंडियन आपको बताना चाहूँगा, इंडियन जो है वो प्रॉपर एडजेक्टिव बनता है, ठीक है। नाउन को एक एडजेक्टिव की तरह के यूज किया है यहाँ पे, इंडियन जो हमने ऊपर भी देखा, एक प्रॉपर एडजेक्टिव बन जाता है। वो नंबर थ्री में हिज जो है वो आप लिख देना, हिज जो है वो पजेसिव एडजेक्टिव है। Number four, give the beggar some food. कितना फूड देना है भाई, कितना फूड देना है? सम फूड। फूड को गिन सकते हैं सर? फूड को थोड़ी ना गिन सकते हैं, फूड को नहीं गिन सकते हैं भाई। एडजेक्टिव ऑफ, आप पूरा लिख देना, एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी, ठीक है, एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी। नंबर नहीं लिख सकते यहाँ पे क्योंकि फूड को नहीं गिन सकते हम, फूड के पैकेट को गिन सकते हैं, फूड को थोड़ी गिन सकते हैं। Number five, five passengers got down from the bus. भाई यहाँ पे कितने पैसेंजर्स उतरे हैं? पाँच पैसेंजर्स उतरे हैं, तो फाइव लिख देंगे हम। बहुत ही बढ़िया, एडजेक्टिव ऑफ नंबर। क्लियर? चलिए बढ़िया हो गया, नंबर फाइव हो गया। Number six, what question did the interviewer ask? भाई व्हाट आ गया, इंटरोगेटिव है ना, क्वेश्चन वाला जो वर्ड है व्हाट, विच, हुज, यहाँ पे वो है interrogative adjective. What interrogative adjective आप पीछे लिख देना। Number seven, these walls need white washing. भाई ये जो वॉल्स है उनको व्हाइट वॉल, भाई ये वॉल्स जो है, ये वॉल्स जो है, दीज वॉल्स, तो क्या करेंगे हम? T H E S E, these. Okay, आ, ये थोड़ा छोटा कर, ओके, दीज जो है भाई, ये these walls need what, these जो है वो क्या है? डेमोन्स्ट्रेटिव।
ठीक है, अब पीछे एडजेक्टिव लिख देना। Number eight, Jackson was a popular magician. भाई कैसा मैजिशियन था वो? भाई पॉपुलर था, पॉपुलर था भाई। कैसा मैजिशियन था? कैसा, कैसा था? एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी। कैसा मैजिशियन था? पॉपुलर था, ठीक है, एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी। चलिए टेन सेकेंड्स लिख दीजिए या तो स्क्रीनशॉट खींच लीजिए। Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. चलिए आगे बढ़ते हैं, क्लियर करते हैं इसको। ओके, एक्सरसाइज ए हो गया आपका, होमवर्क में है, बुक में लिखना है। भाई देखो, एडजेक्टिव की पोजीशन के मुताबिक हम उसको दो टाइप में डिवाइड कर सकते हैं। एडजेक्टिव कहाँ पे है, ठीक है, first is attributive and second is predicative. Attributive देखते हैं क्या है। An adjective is placed just before the noun is an attributive position, ठीक है। In such a position the adjective describes the noun. भाई नाउन के आगे जब तुरंत ही एडजेक्टिव आ जाता है, जैसे इंटेलिजेंट बॉय, इंटेलिजेंट जो है एडजेक्टिव है, बॉय हो गया नाउन। ब्यूटीफुल लेडी, ब्यूटीफुल जो है एडजेक्टिव है, लेडी हो गया नाउन। तो नाउन के एग्जैक्टली आगे अगर एडजेक्टिव आता है तो भाई वो हो जाता है एट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव। ये समझ में आ गया? नाउन के आगे जब एडजेक्टिव आ जाता है तुरंत ही, तो वो हो जाता है एट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव, ठीक है। अब an adjective is placed after the linking verb such as be, become, seem, look, appear is known as predicative position, ठीक है। अगर एडजेक्टिव लिंकिंग वर्ब, उसके साथ जो वर्ब है उसके साथ ही यूज हुआ हुआ है, उसके साथ यूज हुआ है, जैसे वर्ब है be, become, seem, look, appear, ठीक है, आप ऐसे बने हैं, आप ऐसे हैं, आप ऐसे दिख रहे हैं, तो आप जब ऐसे वर्ब्स के साथ एडजेक्टिव देखते हैं तो उसको हम बोलते हैं प्रेडिकेटिव पोजीशन, ठीक है। यू लुक हैंडसम, तो लुक के साथ जो वर्ब है यू लुक कैसे हैंडसम, तो यहाँ पे लुक के साथ जो एडजेक्टिव यूज किया गया है, वर्ब के साथ जो एडजेक्टिव यूज किया गया है उसको हम बोलते हैं प्रेडिकेटिव पोजीशन में है, प्रेडिकेट में है, ठीक है, मतलब वर्ब पीछे, वर्ब के पीछे है, प्रेडिकेट में है। He is happy, is happy, तो यहाँ पे आप क्या देख रहे हैं, इसका, इसके साथ हैप्पी लिखा है, तो वर्ब के साथ जब एडजेक्टिव लग जाता है ही इज हैप्पी, ठीक है, तो ये होता है प्रेडिकेटिव पोजीशन।
देखो, very often when several adjectives are attached to one noun, there they may be placed after it for emphasis. मतलब ऐसे दो, अगर एक, दो या तीन एडजेक्टिव्स हो जो एक नाउन के साथ अटैच्ड हो, तो उसके बाद भी वो लगाए जाते हैं एम्फेसिस के लिए, ठीक है। The prince fearless and determined came to the rescue of the princess. जो शहजादा था, जो बिल्कुल भी निडर था और ठान लिया था उसने, came to the rescue of the princess, princess को बचाने के लिए आ गया वो। तो यहाँ पे प्रिंस की जो एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी है वो दी गई है, फियरलेस और डिटरमाइंड। तो ये दोनों उसके बाद लगा जाते हैं, उसको हम बोलते हैं एम्फेसिस के लिए लगाना, ठीक है। हेयर एपरेंट गॉड ऑलमाइटी। कई ऐसे वर्ड जो होते हैं, ऐसे फ्रेजेस होते हैं, उसमें एडजेक्टिव ऑलवेज नाउन के पीछे ही होता है, जैसे गॉड ऑलमाइटी, ठीक है। गॉड ऑलमाइटी मतलब गॉड जो शक्तिशाली हैं, तो ऐसे ही लगाए जाते हैं। तो ये आपको याद रखना है, हेयर एपरेंट और गॉड ऑलमाइटी। हेयर मतलब जो उत्तराधिकारी होता है, राजा का बेटा उत्तराधिकारी जो होता है, तो उसको हम बोलते हैं हेयर एपरेंट। तो वो अभी मतलब राजा ही बनने वाला है, ओके। चलिए एक्सरसाइज बी पे आते हैं। एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी ढूंढना है और अंडरलाइन करना है एट्रीब्यूटिव पोजीशन और प्रेडिकेटिव पोजीशन को। प्रेडिकेटिव पोजीशन को आपको सर्कल करना है, एट्रीब्यूटिव पोजीशन को आपको अंडरलाइन करना है। मैं आपको साइड में ही लिख के दे देता हूं, आपको सर्कल और अंडरलाइन कर देना है, ठीक है। चलिए आठ सेंटेंसेस हैं हमारे पास, देख लेते हैं। Number one, Harshvardhan was a just king. कैसा किंग था वो? कैसा किंग था? किंग नाउन है, नाउन के आगे क्या आ गया भाई? जस्ट आ गया। Harshvardhan was a just king, noun के आगे क्या आ गया? जस्ट आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे जस्ट जो है वो नाउन के आगे आ गया, तो क्या करेंगे हम? जस्ट आपको क्या करना है, आपको सर्कल और अंडरलाइन करना है, ठीक है। मैं आपको लिख के दे देता हूं जस्ट कौन सा पोजीशन बताता है, एट्रीब्यूटिव पोजीशन, वो पोजीशन आप लिख देना, पर आपको लिखना ही नहीं, आपको खाली अंडरलाइन करना है, जस्ट को अंडरलाइन करना है, जस्ट जो है वो एट्रीब्यूटिव है, ठीक है। Next sentence, after the exhaustive journey Jay reached home. भाई कैसी जर्नी थी? एग्जॉस्टिव। कैसी जर्नी थी वो? एग्जॉस्टिव जर्नी थी, ठीक है। तो यहाँ पे जर्नी कैसी थी? एग्जॉस्टिव थी। नाउन के पहले आ गया, जर्नी जो है वो नाउन है, ठीक है। आप जर्नी करते हैं तो वो नाउन है। After the exhaustive journey, journey के आगे ही तुरंत एडजेक्टिव आ गया, तो ये भी हमारा एट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव हो गया। एट्रीब्यूटिव पोजीशन हो गया एडजेक्टिव का। Number three the window frame was green was के साथ ग्रीन आ गया भाई विंडो फ्रेम के बारे में एडजेक्टिव दिया है ग्रीन वो कैसा है? ग्रीन है। तो यहाँ पे एडजेक्टिव ऑफ़ क्वालिटी जो है वो ग्रीन है। ग्रीन को हमने लिख दिया। लेकिन वो वॉज़ के बाद है। The window frame was green predicative position predicative position ठीक है? Number four the blind man manage to cross the street भाई मैन कैसा था? मैन कैसा था? ब्लाइंड था। तो ये मैन की क्वालिटी बताई गई है। नाउन के पहले है या वर्ब के पीछे? नाउन के पहले है। मैन जो है वो नाउन है कॉमन नाउन मैन के पहले है ब्लाइंड तो यहाँ पे आ जाएगा एट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव अच्छा मैं ए और पी ही लिखता हूँ, आप लिख दीजिएगा, ठीक है? Number five an old man and his wife are our new neighbours भाई, यहाँ पे ओल्ड है, ठीक है? ओल्ड मैन मैन कैसा था? ओल्ड था। तो यहाँ पे मैन के बारे में हमको बताया ओल्ड तो ये है attributive adjective sorry attributive position adjective निकल जाता है। Number six the beautiful princess damaged her shoes while dancing princess कैसी थी? Beautiful quality adjective of quality B E A U T I beautiful भाई प्रिंसेस के आगे ब्यूटीफुल आ गया एट्रीब्यूटिव ठीक है? Number seven Simi's thin frame became weak due to illness भाई सिमी की फ्रेम कैसी थी? थिन थी तो T H I N thin जो है, उसको हमने अंडरलाइन कर दिया attributive adjective number eight the performance of our team was brilliant were के पीछे वाज ब्रिलियंट ब्रिलियंट जो है वो हो गया हमारा प्रेडिकेटिव ठीक है? चले स्क्रीनशॉट खींच लीजिए या लिख दीजिए ten second ten nine eight seven six five four three two one one clear करते हैं, चलिए। तो भैया हमने आज एक्सरसाइज ए और एक्सरसाइज बी ये दो एक्सरसाइज हमने करी है। अब सेवेंथ स्टैंडर्ड में ही आपने सीखा था फॉर्मेशन ऑफ़ एडजेक्टिव एडजेक्टिव को कैसे बनाना है? जैसे बॉय को पीछे I S लगा दे बॉयिश हो गया केयर तो केयरफुल हो गया गोल्ड तो गोल्डन हो गया डर्ट तो डर्टी हो गया सेंस तो सेंसलेस हो गया प्ले तो प्लेफुल हो गया। तो ये जो है वो ऐसे आप सफिक्सेस ऐड करके सफिक्स मतलब वर्ड के पीछे कुछ लेटर्स ऐड करके आप एडजेक्टिव्स बना पाते हैं। एक सिंपल ट्रिक ये है बेटा कि आप कोई नाउन ले लीजिए, ठीक है, उसके आगे वो वर्ड लगाइए तो आपको पता चल जाएगा। भाई, जैसे He is a dash person, he is a dash person. तो यहाँ पे he is a boy person आप नहीं लिखेंगे ना, he is a boyish person आप लिखेंगे, he is a boyish person, तो वो थोड़ा बॉयिश है। या तो आप गर्ल के लिए बॉयिश यूज करते हैं, भाई she is a dash girl, तो she is a boyish girl, तो वो गर्ल तो है लेकिन उसकी जो क्वालिटी है वो थोड़ी बॉयिश तरीके से, जब मतलब वो बॉयिश कपड़े पहनती है या हेयर शॉर्ट रखती है, तो ये जो क्वालिटी है वो बॉयिश रखती है वो। फिर अ, ऐसे एडजेक्टिव फॉर्म करने के लिए आप नाउन के आगे वो वर्ड्स लगा दीजिए। जैसे मैन है तो केयर, केयर मैन नहीं होता है, केयर मैन थोड़ी होता है, केयर मैन नहीं होता है, सुपरमैन होता है, स्पाइडरमैन होता है, केयर मैन नहीं होता है, केयरफुल मैन होता है, ठीक है, careful, he is a careful man, तो he is a careful man मतलब बहुत ध्यान रखता है, ठीक है। तो गोल्डन, गोल्ड जो है, तो आप किसी चीज के बारे में अगर बोल रहे हैं that this is a gold watch, तो आप गोल्डन वॉच बोलते हैं, गोल्ड वॉच नहीं बोलते हैं, गोल्डन वॉच। गोल्ड भी बोलते हैं वैसे तो, एडजेक्टिव नहीं लगाते हैं, गोल्ड वॉच भी बोलते हैं, क्योंकि गोल्ड जो है वो नाउन हो जाता है, तो एक प्रॉपर एडजेक्टिव के रूप में आप गोल्ड यूज कर रहे हैं, तो गोल्ड वॉच भी आप बोल सकते हैं और गोल्डन वॉच भी बोल सकते हैं, जिसमें वॉच की एडजेक्टिव क्वालिटी बताई है कि भाई कैसी है, तो गोल्डन है, ठीक है। डर्टी, सेंसलेस, ये सारे जो वर्ड्स है उसको आप नाउन के आगे लगाइए तो आप प्रॉपर बना पाएँगे। और अगर नहीं लगा पा रहे हैं तो सफिक्सेस याद कर लीजिए, I S H F U L E N Y L E double S किसके पीछे लगता है वो आप याद कर लीजिए, ठीक है। वर्ब से भी बनते हैं, जैसे सीज, कमांड, टायर, तो उसके पीछे L E double S A B L E लगाने से एडजेक्टिव्स बन जाते हैं, सीजलेस, कमेंडेबल, टायरलेस, ठीक है। चलिए एक छोटी सी एक्सरसाइज, एक्सरसाइज सी देख लेते हैं। आपको क्या करना है एक्सरसाइज सी में? एक्सरसाइज सी में कुछ नहीं करना है, आपको जो चार व-, चार, चार वर्ड दिए हैं उसको आपको एडजेक्टिव में कन्वर्ट करना है। होप का क्या हो जाएगा भाई? होप का नंबर वन होप फुल, ठीक है। नंबर टू फूल, फुलिश, ठीक है। नंबर थ्री सिल्क, तो सिल्की, सिल्क का हो जाएगा सिल्की। और नंबर फोर कंफर्ट, तो कंफर्टेबल। ये लिख दीजिए। Ten second, five second, five four three two one. तो दोस्तों आज हमने एडजेक्टिव्स के बारे में पढ़ा और एडजेक्टिव्स, अ, क्या है वो समझा, दस टाइप के अलग-अलग एडजेक्टिव्स देखे जो आगे आपको बहुत ही काम आएँगे डिग्रीज ऑफ कंपैरिजन में, ठीक है। डिग्री ऑफ कंपैरिजन मोस्टली तो एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी ही होता है, क्वालिटी में ही कंपैरिजन होता है डिग्रीज ऑफ कंपैरिजन में। लेकिन ऐसे बहुत सारे वर्ड्स होते हैं जो आपको जिंदगी, रोजमर्रा की जिंदगी में आप यूज कर रहे हैं एडजेक्टिव्स के रूप में, तो ये समझना बहुत ही जरूरी है। आज हमने एक्सरसाइज ए, बी और सी की है। आपके होमवर्क में एक्सरसाइज ए, बी और सी आपको लिख देनी है बुक के अंदर। एडजेक्टिव्स हमने पढ़े, नेक्स्ट टाइम हम जो पढ़ेंगे वो है डिग्रीज ऑफ कंपैरिजन, कि डिग्रीज ऑफ कंपैरिजन क्या होता है, ठीक है? कंपैरेटिव डिग्री क्या होता है, वो सारी जो डिग्रीज है वो हम पढ़ेंगे। फिर सुपरलेटिव डिग्री क्या होता है वो पढ़ेंगे। डिग्रीज ऑफ़ कंपैरिजन कैसे फॉर्म करना है, लेट, लेटर, लेटेस्ट, ये सारे वर्ड्स का मीनिंग समझेंगे, कहाँ पे लेटर यूज़ करना है, कहाँ पे लास्ट यूज़ करना है, ये सब चीज़ हम देखेंगे। तो यहाँ पे आ, हमने एक्सरसाइज सी तक फुल स्टॉप रखा है। डिग्रीज ऑफ़ कंपैरिजन हम नेक्स्ट टाइम देखेंगे आपके होमवर्क में, एक्सरसाइज ए, बी और सी। Bye bye.